So hello guys, welcome back to new video. आज इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। यार जब से manzil 2025 का बैच स्टार्ट किया फिजिक्स वाला ने, तब से मेरे पास ऐसे बहुत सारे कंफ्यूजन आ रहे हैं, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं स्टूडेंट्स का कि भैया क्या मंजिल के वन शॉट एनफ है, क्या इससे हम अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, एक अच्छा परसेंटाइल स्कोर कर सकते हैं jee mains के फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो यार मैंने एक दो दिन पहले jee mains का डे वाइज प्लान अपलोड किया था वीडियो, उस पर मैंने डेली टारगेट दे रहा हूँ स्टूडेंट्स को, तो उस पर बहुत सारे ऐसे ही कमेंट्स थे। अब इन कमेंट्स को पढ़ के मेरे को ये चीज़ समझ में आ रहा है कि स्टूडेंट्स पर्सनली इस चीज़ को लेके कंफ्यूज है कि भैया इन बैचेस में सब कुछ पढ़ाया तो जा रहा है ना, ऐसा तो नहीं है कि कुछ कॉन्सेप्ट्स मिस आउट हो रहे हैं जो हमारे jee mains पे जिससे पूछा जा सकता है क्वेश्चन। तो यार मैंने सोचा कि इन बैचेस के जो लेक्चर्स है जो जेई वाला चैनल पे है, इसको पर्सनली एनालाइज करूँ और उसी एनालिसिस के बेसिस में आपको एक क्लियर आंसर दे सकूँ। तो मैंने इन लेक्चर्स को देखा, इसका एनालिसिस किया और उसके बाद मेरे को समझ में आया कि ये जो लेक्चर्स है ये कि आपके लिए एनफ है या नहीं, और अगर एनफ है तो आपको इसको कैसे फॉलो करना है, क्या टाइम टेबल रहना चाहिए, कैसे क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग करना है, कहाँ से करना है, तो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में आज बताने वाला हूँ। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले कमेंट कर देना what's your target percentile as well as what's your dream college. So let's start. यार मैंने जो एनालिसिस किया वो एकदम इन डेप्थ एनालिसिस किया है, जिसमें मैंने सब कुछ ध्यान में रखा है कि आपको कौन से कॉन्सेप्ट्स पढ़ाया जा रहा है, कौन कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट्स है जो मिस किया जा रहा है, उसके साथ साथ जो लेक्चर्स का लेंथ है, क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग, सब कुछ पे ध्यान देके एक इन डेप्थ एनालिसिस किया। और ये जो एनालिसिस किया उसका एक कंक्लूजन आपके साथ शेयर करूंगा, एक शॉर्ट प्रिसाइज वे में शेयर करूंगा, सो that आपका इसमें ज्यादा टाइम ना जाए और आपके जितने भी कंफ्यूजन है उन सबका आपको आंसर मिल जाए। तो सबसे पहले स्टार्ट करते way of teaching, that is teachers के बारे में। तो यार इसमें मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा क्योंकि मैंने देखा कि यहाँ पे फिजिक्स वाला के जो सबसे बेस्ट फैकल्टीज है वो खुद ही आपको पढ़ा रहे हैं, जैसे राजवंत सर हो गए, तरुण सर हो गए, सलीम सर हो गए, फैजल सर हो गए, ये सारे फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे हैं जो कि आपको पता है कि बहुत ही गुड टीचर्स में से एक है। फिर नेक्स्ट हम मूव करते हैं कॉन्सेप्ट में। यार मैंने देखा कॉन्सेप्ट में ना मोस्टली सारे ही कॉन्सेप्ट जो है ना jee mains से रिलेटेड है वो सारे पढ़ाए जा रहे हैं। इनफैक्ट मैंने देखा कि कुछ कुछ एडवांस रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी आपको पढ़ाया जा रहा है इसमें। तो कॉन्सेप्ट में ऐसा कुछ नहीं था, बट कुछ स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि ये जो वन शॉट्स होते हैं ना इसमें चीज़ें है ना बहुत कम टाइम में कवर कराने का ट्राई किया जाता है, तो कुछ कुछ ऐसे बेसिक्स होता है। तो अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसने पहले कभी कोई लेक्चर नहीं देखा, मतलब उसको बिल्कुल बेसिक्स भी नहीं आता है मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री का, तो उनको डेफिनेटली प्रॉब्लम आ सकता है। तो उन्हीं स्टूडेंट के लिए मैंने क्या किया, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, जो बेसिक्स होते हैं, जो रिक्विजिट होते हैं कोई भी चैप्टर करने के लिए, वो सारे टॉपिक्स है ना मैंने एक लिस्ट बना दिया, उसके साथ साथ उसके लेक्चर्स का लिंक भी दे दिया, शॉर्ट लेक्चर्स का लिंक, जिससे वो पहले वो टॉपिक्स कवर कर ले और उसके बाद मेन वन शॉट में आ सकते हैं। तो वो मैंने प्रोवाइड कर दिया, जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप उसको एक्सेस कर सकते हो। अब आते हैं प्रैक्टिस पे। देखो यार वन शॉट और फुल लेक्चर्स में सबसे बड़ा डिफरेंस होता है नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो प्रैक्टिस कराया जाता है लेक्चर्स में। वन शॉट में ऑब्वियसली टाइम बहुत कम होने के कारण जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो प्रैक्टिस कम कराया जाते हैं, तो आपको as a student one shot देखने के बाद ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत है।
अब मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं वन शॉट के समय भी ऐसे क्या करते हैं, लेक्चर्स ऑन कर देते, देखते रहते हैं और ठीक ठीक जो भी टीचर्स पढ़ाया जा रहा है सब कुछ देखते रहते हैं। बट जब टीचर्स कोई भी क्वेश्चन देखते हैं, देते हैं करने के लिए, तो उस समय भी वो है ना, बस वो क्वेश्चन देखते हैं, सॉल्व नहीं करते। That is very wrong thing. तो टीचर्स आपको जब भी कोई भी क्वेश्चन दे, आपको एक पेन एंड कॉपी लेके बैठना है और उसको सॉल्व करना है। क्योंकि मैंने देखा है जो भी नोट्स है ना, नोट्स में आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बिकॉज ये नोट्स आपको ऑलरेडी इसके डाउनलोड फॉर्म में मिल जा रहा है, तो आप वहाँ से एक्सेस करके कर सकते हो। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है बस वही नोट्स में लिख सकते हो, बाकी सब आप नोट्स से पढ़ सकते हो जो प्रिंटेबल नोट्स में लेके। बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट है। वन शॉट के समय आपको ट्राई करना है कि मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है जो कि लेक्चर्स में आपको कराया जा रहा है।
मैं आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट, फिजिक्स वाला jee के सभी बैचेस पर दे रहा है स्पेशल डिस्काउंट, जिसमें Arjuna JEE 4.0 2025 बैच आपको 3000 प्राइस में मिल रहा है, Fighter JEE 2025 बैच 2900 में, Lakshya JEE fast track batch आपको 3500 में और Prayas 90 days crash course 3000 में। Fighter JEE बैच जो है क्लास 11 स्टूडेंट के लिए to complete their backlogs. Lakshya JEE fast track batch अगर आप लेते हो तो उसमें आपको फ्री एक्सेस मिलता है लक्ष्य JEE 1.0, 2.0 और 3.0 का। प्रयास JEE फास्ट ट्रैक बैच अगर आप लेते हो तो उसमें आपको फ्री एक्सेस मिलता है प्रयास JEE 1.0, 2.0 और 3.0 का। उसके साथ साथ इन बैचेस में आपको मिलेंगे डीपीपीज, उसके वीडियो सॉल्यूशंस क्विज फॉर्मेट में, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे सारे क्लासेस के, एआईटीएस के टेस्ट प्लानर्स मिलेंगे। उसके साथ साथ आप फिजिक्स वाला के स्टोर से जाके इनके JEE बुक्स भी परचेस कर सकते हो। अभी फिजिक्स वाला के रियल टेस्ट सीरीज भी चल रही है, जिसका आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे। ये एकदम एक्जैक्टली इंटरफेस सेम है जो कि एनटीए कराता है और ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों हो रहा है, तो काफ़ी बढ़िया टेस्ट सीरीज है आप जो फॉलो कर सकते हो अपने JEE Mains के लिए। बाकी सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हो रित वन फिफ्टी तो आपको इससे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा।
अब लेक्चर्स होने के बाद आपको खुद से भी क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग करना है। क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग के लिए भैया हमें क्या करना है, देखो पीवाईक्यू सबसे मस्ट है। लास्ट थ्री फोर फाइव ईयर्स के पीवाईक्यूज तो एटलीस्ट कंपलसरी साइड में करके जाना है। उसके साथ साथ जो मैं सबसे बेस्ट चीज बोलता हूँ कि आप वन शॉट देख रहे हो, उसके बाद आपको प्रॉब्लम आएगा डायरेक्ट पीवाईक्यूज करने के लिए, इसलिए मैं एक सॉल्व एग्जाम्पल की पीडीएफ दे रहा हूँ जो मैंने बहुत बार स्टूडेंट्स के साथ शेयर भी किया है, इस बार वापस से शेयर कर रहा हूँ। ये सॉल्व एग्जाम्पल की पीडीएफ है जिसमें मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री के सारे के सारे टॉपिक वाइज क्वेश्चंस है, सॉल्व है। तो आप पहले इन चैप्टर्स को, इन टॉपिक्स के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो और जैसे ही ये हो जाता है उसके बाद आप डायरेक्ट पीवाईक्यूज में मूव कर सकते हो। इससे आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल होगा वो ज़्यादा होगा और आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगा चैप्टर के स्ट्रेंथ में। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कहना है मेरे को कि देखो यार, अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसका चैप्टर पहले हो चुका है और आप जब रिवीजन पर्पस के लिए मंजिल के वन शॉट देख रहे हो, तो मैं बोलूंगा नहीं, आपको वैसे नहीं करना है। रिवीजन के लिए आप क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग के थ्रू करो, वन शॉट्स के थ्रू आपको रिवीजन नहीं करना है। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसने पहले नहीं कर रखा है चैप्टर्स, तो आपको डेफिनेटली ये सब देखना है, या फिर आपके चैप्टर्स में कुछ कुछ टॉपिक्स में डिफरेंट प्रॉब्लम्स है तो आप ये लेक्चर्स से वो टॉपिक्स क्लियर कर सकते हो। बाकी अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, हमें लेक्चर्स देखने के बाद सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस के लिए मैंने मटेरियल शेयर किया, पीवाईक्यूज है, वो सब करना है। बाकी एक चीज़ बोलूँगा, हर वीडियो में बोलता हूँ, टाइम कम है, प्लीज़ इसको यूटिलाइज करो। अगर आप करते हो अच्छे से तो डेफिनेटली हो सकता है। बाकी एक फ्री मेंटरशिप मैं चला रहा हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ मैं आपको डेली टारगेट्स दे रहा हूँ। तो अगर आप डेली टारगेट्स में पढ़ना चाहते हो, जो कि बहुत इफिशिएंट वे होता है पढ़ने का, तो आप उसमें आ सकते हो। डेफिनेटली वो फ्री मेंटरशिप है, टेलीग्राम ग्रुप पे चल रहा है, अच्छा रहेगा आपकी प्रिपरेशन के लिए। बाकी कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट में बता देना, because I reply each and every comment. So this was all for this video, thanks for watching.